Good evening, good evening, good evening. मैं सुमित शर्मा आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल या बैच JEET बैच में, जहां पर हम जे नीट की फिजिक्स, केमिस्ट्री, नीट की बायोलॉजी को कवर कर रहे हैं। आज हम लेकर आए हैं DPP नंबर 7 का आपके पास सॉल्यूशन। आपको पता ही है नंबर थोड़ा सा गड़बड़ हो गया था। तो which of the following are common pollinators, आपको बताना है पॉलिनेटर्स के बारे में जो कॉमन है। तो आपने देखा एनिमोफिली, हाइड्रोफिली, इन सब के क्वेश्चंस तो आ चुके थे, अब बचा कौन सा होगा? <laughs> पता ही है सबको, एनिमल्स वाला, सॉरी एंटेनोफिली, एंटेनोमोफिली बचा है और जूफिली बचा है, तो उसी में से होगा। देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है, कॉमन पॉलिनेटर्स कौन कौन से हैं? बैट्स, सनबर्ड्स, हमिंग बर्ड्स, सारे ही हैं, ये तीनों ही हैं, तो all of these is the correct answer. D option. Which of the following prevents autogamy? Prevents autogamy मतलब जो आपका आउट ब्रीडिंग डिवाइस है। देखो pollen and stigma is not synchronise. हाँ ये तो है कि पोलन और सिग्मा जो है सिंक्रोनाइज नहीं है, यानी अगर मैं इसको ऐसा लिखूं कि dichogamy, that also is correct. Anther, ये एंथर है, not anther. Anther and stigma are placed at different positions, yes it is also correct. तो बोथ ए एंड बी जो है that is correct answer of course for this as well. ऊपर ऑल, इसका both. Which of the following prevents both autogamy and geitonogamy? अब देखो इसको ध्यान से देखना, both male and female are on same flower. अगर सेम प्लांट पे हैं, अगर सेम प्लांट पे हैं तो ठठरी के बड़े गैटोनोगेमी होनी जाएगी, हो सकती है ना, तो प्रिवेंट तो नहीं हुई, तो ये तो गलत है। Male and female are on different plant, तो ये आप कह सकते हैं कि सही है, बिकॉज मेल फ्लावर जो है वो एक फ्लावर एक प्लांट पे, फीमेल फ्लावर दूसरे प्लांट पे, तो yes it is correct answer. यानी कि इसको आप क्या कह सकते हैं, डाइशियस यूनिसेक्सुअल फ्लावर। अगर आपको डाइशियस और यूनिसेक्सुअल दोनों मिल रहे हैं तो आप कहेंगे प्रोडक्शन ऑफ यूनिसेक्सुअल। अगर यूनिसेक्सुअल है और मोनोशियस है, मोनोशियस मतलब एक ही प्लांट पे है दोनों, तो, तो आपका गैटोनोगेमी हो जाएगा, यानी तो गलत है। क्लिस्टोगेमस से गैटोनोगेमी थोड़ी रुकेगी, तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो दोनों को प्रिवेंट करता है। ये आपकी ncert की लाइन थी मेरे ख्याल, मेरे ख्याल का, हाँ लास्ट लाइन होगी आपके वहाँ पे, आउट ब्रीडिंग डिवाइसेस की लास्ट लाइन में लिखा होगा ये कि डाइशियस यूनिसेक्सुअल फ्लावर जो हैं वो आपके ऑटोगेमी और गैटोनोगेमी दोनों को प्रिवेंट करते हैं। नेक्स्ट इनकरेक्ट बताना है प्रोनोबा और युक्का प्लांट के बारे में। वो था associated symbiotically, okay. Larvae of moth comes out of eggs and seeds start developing. हाँ, जब जब उसके सीड्स, जैसे जैसे उनके सीड्स डेवलप होंगे वैसे वैसे लार्वी भी बाहर आने शुरू हो जाती है, तो सही है। Plant releases its pollen grain inside the moth. क्या प्लांट मॉथ के अंदर अपने पोलन ग्रेन रिलीज करेगा क्या? है नहीं, ये तो गलत है ना, मॉथ के अंदर थोड़ी रिलीज करेगा, बल्कि मॉथ जो है वो अपने अंडे प्लांट के अंदर ही, तो कितना इलॉजिकल वो है। तो यही आपका करेक्ट आंसर है, बिकॉज आपसे इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछी थी। Both can not complete their life cycle without each other. हाँ ये तो सही है। इसको आप सिम्बायोटिक एसोसिएशन भी कह सकते हो और म्यूचुअल डिपेंडेंस भी कह सकते हो, ठीक है, म्यूचुअल डिपेंडेंस भी कह सकते हो। म्यूचुअल डिपेंडेंस जो है वो ज़्यादा बेटर वर्ड होगा एज बर्ड नहीं वर्ड, ज़्यादा बेटर वर्ड होगा as compare to symbiotic relationship. Okay, तो जो है आप कहें कि म्यूचुअली वो एक दूसरे से एसोसिएटेड हैं, ठीक है ना, तो that will be the more preferable word. या कहें तो इस एक एग्जाम्पल है म्यूचुअलिज्म का, ठीक है, या सिम्बायोटिक भी कुछ गलत नहीं है इसमें। The flower is not following is not a pollen reward. Pollen reward कौन सा नहीं है? फ्रेग्रेंस, अरे फ्रेग्रेंस सिर्फ पोलन रिवॉर्ड थोड़ी है, वो तो अट्रैक्ट करने के लिए है, तो यही तो गलत हो गया। नेक्टर, पोलन ग्रेन और सेफ प्लेस, ये तीनों हैं, बट नॉट तो फ्रेग्रेंस है। Are characteristics of insect pollinated, insect pollinated कौन सा, मतलब उनका क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होंगे? अडेप्टेड फॉर पर्टिकुलर स्पीशीज, हाँ ये तो आपने पढ़ा ही है पहले से। Large and colourful, yes. Rich in nectar, yes. अभी इसका एग्जाम्पल क्या है कि जो आपके फॉल स्मेल रिलीजिंग होते हैं, फॉल स्मेल रिलीजिंग, इसका एग्जाम्पल मैंने आपको करवाया था, आप मुझे वो कमेंट में बताइएगा कि जो फाउल स्मेल रिलीज करेंगे attracts only beetles and bats, ठीक है ना। कैन भी, अच्छा तो इसका आंसर क्या हो गया? ऑल ऑफ दीज हो गया। Which of the following can be pollinated by insects, कौन सा इंसेक्ट पॉलिनेट कर सकता है? अब ये वही कर, अच्छा ये आपका हाइड्रोफिली को और इसको मिक्स कर दिया गया है। अब देखना जो चीज़ सरफेस पे होगी और जो मेल भी सरफेस पे होगा, फीमेल भी सरफेस पे होगा, वही तो होगा। अब वाटर लिली ही इसका करेक्ट आंसर है, ये तो मैंने आपको पहले बताया था, बिकॉज ये तीनों ही वाटर पॉलिनेटेड हैं, but water lily is not water pollinated. See the irony, आजकल के लोगों में यही है, जो उनके नाम में है वो उनके काम में नहीं है। खुशी थी दुख दे के चली गई, ठीक है, वैसे तो ऐसी बात करनी नहीं चाहिए, राइट। और भी ऐसी चीज़ें कही हैं। सुमित नाम है पर अच्छा मित्र नहीं बन पाया, ठठरी के बरे। आगे देखते हैं, ये मेरे को वर्ड बड़ा बड़ा पसंद आ गया, ठठरी के बरे, बाबा जी से सुन के। कौन से बाबा जी थे वो? धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री। ठठरी के बरे। <laughs> Sunflower is a plant with a large flower which is very colourful and pollen grains are so sticky, so it is pollinated by, कौन इनमें से पॉलिनेट करेगा उसको? इंसेक्ट्स पॉलिनेट करेंगे, बिकॉज पॉलन ग्रेन कैसा है? स्टिकी है, ठीक है ना, और कलरफुल है। देखो अगर एयर है तो स्टिकी नहीं होता, स्टिकी कोई ज़रूरत नहीं थी। वाटर है तो उसको कलरफुल होने की कोई ज़रूरत नहीं थी। बैट्स से तो उसको फाउल ऑर्डर जो है वो देनी चाहिए थी, तो वो है नहीं। मैंने आपको कारण भी बता दिया क्यों बाकी तीनों गलत है और यही सही है। Which of the following is dioecious plant? Dioecious कौन सा इनमें से? Of course papaya is the correct answer, ये तो पता ही होना चाहिए आपको, एग्जाम्पल है, याद करना पड़ेगा। Incorrect statement, the flower by flies and wind, जो फ्लाइज और बीटल्स इसको करेंगे वो वंडरफुल स्मेल देगा क्या? यही तो इनकरेक्ट हो गया।
अच्छा वंडरफुल स्मेल लिखा है वैसे, स्मेल तो वंडरफुल मतलब गंदी स्मेल हुआ, पता नहीं यार, स्मेल तो गंदी होती है। <laughs> वंडरफुल फ्रेगरेंस होता तो, तो गलत ही मानते। Some floral rewards also include safe place to eggs. Yes. Pollen grain surface is sticky due to the presence of pollen kit. Yes. None of these, no. अच्छा ये तो ठीक है, A option is the correct answer. तो अब हम इसको चेक कर लेते हैं हमारे आंसर्स को। ये ओए तो अगली डीपीपी है, अच्छा इसके आंसर इसी पे दे रखे हैं। D C B C A, D, एक मिनट, प्रॉपर सर्कल बना देते हैं ना, थोड़ा छोटा करके बनाते हैं। डी सी बी सी ए था, डी सी बी सी ए, आगे D D D B A, अरे हमारा इतनी बार डी आया है, D D D B A, yes, सारे आंसर्स जी जो है जो वो सही है। तो चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में अगली डीपीपी के साथ, तब तक के लिए जय श्री कृष्ण, राम राम, सीताराम, राधेश्याम, श्रीमन नारायण, राम राम।